हेलो वेवर्स वेल्कम टू माई चनल लाइफ इस वीडियो में आपको प्लिंट लेवल तक एक घर कंस्टर्ड करें सो दिखता है तो यहां पे टोटली जो है कम्प्लेटली अर्थक्विक रेजिस्टंट बिल्डिंग बनने वाल है सो इन फ्यूचर में भी आप इसका वीडियो आपको दिखा दूँगा पस फिलाल देखें यहां पर यह जो है डबल प्लिंट यानि कि ग्राउंड लेवल पर प्लस लेवल पर यह डैंप प्रूफ कोर्स उस लेवल पर और एक डबल प्लिंट है टोटली अर्पिक रेसिस्टं है और प्लिंट बीम के अंदर कितना बार्स यूज करना चाहिए तो 12 mm बार्स है 5 नंबर आफ 12 mm बार्स एंड एट एट एमेम स्टिरप्स काफी सब्सेंट रहेगा एट सेवन इंट सेंटर दू सेंटर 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 है और अगर कंपोर्ण वाल के पास में जो है आप नाइन इंच का कॉलम नाइन इंच इंटो 12 इंच का कॉलम भी उसकर सकते हैं डिपेंड करता है कि लोड कितना पढ़ रहा है तो वीडियो दिखाने का में मकसद है कि अगर का घर या जमीन उस एरिया में जहां पर अर्थक्विक रेसिस्टन चाहिए आपको भूकम के भूकम के संभावना ज्यादा है तो उस वक्त आप इस टाइब का डिजाइन यूज करना कर सकते हैं यानिके और दूसरा बात बोल अर्थक्ति रहता है ना वहां पर जो है जमीन लेवल से ही प्लिंट बीम शुरू कर दीजे और जहां पर हाड मिटी है और ज्यादा डीप फॉंडेशन नहीं है तो उस साइड जो है आप प्लिंट लेवल यानिके जमीन से 5 फिट उपर उपर यानिके चार चार फिट उपर भी हम बना सकते प्लिंट बीम और फिलाल इस बिल्डिंग के अंदर कॉलम में जो है 16 mm का चार बार है और 12 mm का जो है चार बार है प्लिंट लेवल से जो है करेब पाच फिट है प्लिंट लेवल एक इजी सुजाओ देना चाहता हूं आपको अगर आपका घर घर के सामने जो है रोड नहीं है और आप कितना हैट पर लेना चाहिए तो आप फाइफीट पर लेजिए काफिया इट सफिशेंट पार्किंग लेवल जो है तीन फिट तक लिजिए सपोज आपके घर के सामने रोड अल्रेडी बने सो है तो चार फिट काफी रहेगा विकाउज रिजन यहीं कि अगर आपके पास कार है तो कार पर्किंग के लिए ठोट डिफिकल्ट रहेगा में रिजन हो ही है उस पर दिखाया हूं यह जो डबल प्लिंथ है टोटल इट सार्फिक रिस्ट्न बिलिंग तो थेंक्यों सो मच पर वाचिंग इस वीडियो अंटिल एंट ग्रेड डे अभी मैं आपको थेले फोटोस दिखाना चाहता हूं देख लिजिए यह जो है नव पंदर इंच का कॉलम है 16 mm का जो है चार बार्स और बीच में दो है 12 mm का प्लस इधर बीच में यह दे सकते हैं यह भी 12 mm का थेंक्यो झाल